हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? आशा करती हूँ सब ठीक होंगे। आइए आज आपका अध्याय समांतर श्रेणियाँ के अंतर्गत हम सीखेंगे एपी का एनवा पद निकालना। मान लीजिए A1, A2, A3 एक एपी है, अर्थमेटिक प्रोग्रेशन, जिसका प्रथम पद ए है और सार्व अंतर डी है। तब दूसरा पद A2 बराबर होगा a plus D बराबर a plus दो माइनस एक गुना डी। तीसरा पद a3 बराबर होगा a2 plus D, जिसको हम लिख पाएंगे a plus D plus D बराबर है a plus दो डी, जिसको हम लिख सकते हैं a plus तीन माइनस ए गुना डी। चौथा पद a4 बराबर है a3 plus D, जिसको हम लिख सकते हैं a plus two D plus D बराबर है a plus तीन डी, जिसको हम लिख सकते हैं a plus चार माइनस एक गुना डी। इस प्रतिरूप को देखते हुए हम कह सकते हैं कि nवा पद a n बराबर होगा a plus n minus one गुना डी। ठीक है बच्चों, अब इसकी मदद से अतः प्रथम पद a और सार्व अंतर d वाली एक एपी का nवा पद a n बराबर a plus n minus one गुना d द्वारा प्राप्त होता है। A n को एपी का व्यापक पद जनरल फॉर्म भी कहते हैं। यदि किसी एपी में m पद हैं तो am इसके अंतिम पद को निरूपित करता है, जिसे कभी-कभी L द्वारा भी व्यक्त किया जाता है। आइए अब कुछ उदाहरणों पर विचार करें। पहला उदाहरण एपी दो सात बारह इत्यादि का दसवां पद ज्ञात कीजिए। हल देखिए, यहाँ पर हमारे पास प्रथम पद क्या है, दो, और सार्व अंतर कितना है, सात माइनस दो जो है पाँच, और हमें nवा पद माने कि n बराबर दस है। चूंकि हमारे पास सूत्र है a n बराबर a plus n minus one गुना डी, इसलिए a दस बराबर होगा दो प्लस दस माइनस एक गुना पाँच। दस माइनस एक हो गया नौ, इस प्रकार दो प्लस नौ गुना पाँच बराबर होगा दो प्लस पैंतालीस, जो बराबर है सैंतालीस के। अतः दी गई एपी का दसवां पद सैंतालीस है। समझ में आया बच्चों? चलिए अगला करते हैं। दूसरा उदाहरण, एपी 21, 18, 15 इत्यादि का कौन सा पद माइनस इक्यासी है? साथ ही क्या इस एपी का कोई पद शून्य है? सकारण उत्तर दीजिए। हल देखिए, यहाँ ए हमारे पास क्या है, पहला पद 21। सार्वंतर हम कैसे निकालेंगे? दूसरा पद माइनस पहला पद 18 माइनस इक्कीस जो होगा माइनस तीन, और ए एन हमारे पास क्या है, माइनस इक्यासी। हमें एन ज्ञात करना है। चूँकि ए एन बराबर होता है a plus N minus one Guna D के, इस फॉर्मूले में हम ए एन रख देंगे माइनस इक्यासी बराबर है इक्कीस प्लस एन माइनस वन गुना माइनस तीन। सार्व अंतर हमारे पास माइनस तीन था। अब देखिए माइनस इक्यासी बराबर, यहाँ हम अगर कोष्टक खोल देंगे तो हमारे पास मिलेगा माइनस तीन एन प्लस तीन, तो इक्कीस में तीन जोड़ देंगे चौबीस आ जाएगा, तो माइनस इक्यासी बराबर होगा चौबीस माइनस तीन एन, जिसको हम लिख पाएंगे माइनस इक्यासी माइनस चौबीस बराबर होगा माइनस तीन एन, जिसको हम लिख पाएंगे माइनस एक सौ पाँच बराबर माइनस तीन एन। ये देखिए माइनस माइनस यहाँ पे प्लस हो जाएगा, इसलिए हमने लिखा है 105 बराबर तीन एन। एन निकालने के लिए 105 को तीन से भाग कर देंगे और हमें एन प्राप्त होगा 35। अब आगे देखते हैं, इसलिए दी हुई एपी का पैंतीसवां पद माइनस इक्यासी है। आगे हम ये जानना चाहते हैं कि क्या कोई एन ऐसा है कि ए एन शून्य के बराबर हो। यदि ऐसा कोई एन है तो 21 जमा एन माइनस एक गुना माइनस तीन शून्य के बराबर होगा, अर्थात तीन गुना एन माइनस एक बराबर होगा 21, या एन माइनस एक बराबर है सात, या एन बराबर है आठ। अतः आठवां पद शून्य है। ठीक है बच्चों, अब आपकी प्रश्नावली पाँच दशमलव दो हल करते हैं। प्रश्न है तीन आठ तेरह अठारह का कौन सा पद अठहत्तर है? ठीक है, इसमें पहला पद हमारे पास क्या है बच्चों, तीन। ठीक है, हम सार्वंतर कैसे निकालेंगे? दूसरा पद में से पहला पद घटा के आठ माइनस तीन जो होगा पाँच के बराबर। और कौन सा पद, मतलब हम एन निकालना है हमें, ठीक है? और हमें मान लेते हैं कि एनवा पद कितना है? अठहत्तर। अब हमें एक सूत्र पता है इसका, क्या है? ए एन बराबर ए प्लस एन माइनस एक गुना डी। इसमें हम मान रख देते हैं ए एन का अठहत्तर बराबर तीन प्लस एन हमें ज्ञात करना है और डी हमारे पास आया है पाँच, ये हमारे पास डी था। और अठहत्तर में से हम तीन इधर ले आएंगे, पक्षांतर करेंगे तो अठहत्तर माइनस तीन हो जाएगा पाँच गुना एन माइनस एक, ये हो गया पिचहत्तर बराबर पाँच गुना एन माइनस एक। पिचहत्तर को पाँच से भाग कर देंगे और हमारे मालूम होगा एन माइनस एक बराबर हो जाएगा, पाँच से हम काट देते हैं, ये हो गया पंद्रह। तो एन माइनस एक बराबर है पंद्रह, इसका मतलब एन बराबर है पंद्रह प्लस एक या सोलह। इसका मतलब सोलहवां पद हमारे पास अठहत्तर है। ठीक है बच्चों, समझ में आया? चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। क्या ए पी ग्यारह आठ पाँच दो इत्यादि का एक पद माइनस एक सौ पचास है? क्यों? यहाँ ए पहला पद हमारे पास है ग्यारह और सार्वंतर हमारे कैसे मिलेगा? दूसरा पद में से पहला पद घटा के आठ माइनस ग्यारह बराबर हुआ माइनस तीन और ए एन हम ले लेंगे माइनस एक सौ पचास। ठीक है, फॉर्मूला हमारे पास ए एन बराबर ए प्लस एन माइनस एक गुना डी है। इसमें हमने ए का मान रख दिया ग्यारह, एन माइनस एक गुना डी, डी का मान है माइनस तीन बराबर माइनस एक सौ पचास। अब देखिए ग्यारह माइनस तीन एन प्लस तीन बराबर होगा माइनस एक सौ पचास, जिसको हल करके हम पाएंगे माइनस तीन एन बराबर माइनस एक सौ पचास में ग्यारह और तीन जुड़ के हो गए चौदह, चौदह उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा? देखिए माइनस तीन एन बराबर होगा माइनस एक सौ पचास माइनस चौदह, जिसको हल करके हम लिख पाएंगे माइनस तीन एन बराबर माइनस एक सौ चौंसठ। तो एन बराबर माइनस माइनस कैंसिल हो गया, एन बराबर होगा एक सौ चौंसठ बटा तीन। अब देखिए बच्चों यहाँ पे एन एक पूर्णांक संख्या नहीं है, ठीक है, आप देख रहे हैं, अतः माइनस एक सौ पचास ए पी ग्यारह आठ पाँच दो का पद नहीं है।
ठीक है, इसको पद होने के लिए हमारे पास ये पूर्णांक संख्या होना जरूरी है। ठीक है, प्राकृत संख्या होनी चाहिए, तभी ये इसका पद कहलाएगा। समझ में आया? चलिए अगला करते हैं। उस एपी का इकतीसवां पद ज्ञात कीजिए जिसका ग्यारहवां पद अड़तीस है और सोलहवां पद तिहत्तर है। इसमें ध्यान से देखिए, हमारे पास इकतीसवां पद हमें निकालना है, ठीक है, जिसका ग्यारहवां पद मतलब ए ग्यारह हमें अड़तीस दे रखा है और सोलहवां पद भी दे रखा है, मतलब ए सोलह तिहत्तर है। ठीक है, इसको हम क्या लिख सकते हैं, ए ग्यारह को ए प्लस ग्यारह माइनस एक गुना डी। देखिए ए प्लस ग्यारह माइनस एक कितना हुआ, दस डी। ये हमें अड़तीस दे रखा है और ये हम लिख पाएंगे ए प्लस उसी प्रकार सोलह माइनस एक हो गया पंद्रह डी, जो बराबर है तिहत्तर के। हमारे पास दो समीकरण आ गई। ठीक है, इसको एक ले लीजिए और इसको दूसरी समीकरण ले लीजिए, दोनों को हल करते हैं और ए और डी का मान ज्ञात करते हैं। ये आ गया हमारे पास ए प्लस पंद्रह डी बराबर है तिहत्तर। इसमें हम विलोपन विधि लगा लेते हैं। ए और ए कैंसिल हो गया, दस डी में से पंद्रह डी निकालेंगे तो माइनस पाँच डी आ जाएगा और यहाँ पे आ जाएगा माइनस पैंतीस, तो माइनस माइनस प्लस हो गया और डी हमें मिलेगा पैंतीस बटा पाँच, जो हो गया सात के बराबर। अब हम कोई भी समीकरण ले लेते हैं और उसमें हम d का मान रखेंगे तो a का मान आ जाएगा। यहाँ हम ले लेते हैं a plus दस डी बराबर अड़तीस, तो a plus दस गुना सात बराबर है अड़तीस, जिसको हम लेंगे a बराबर अड़तीस माइनस सत्तर। ठीक है, तो a आ जाएगा हमारे पास माइनस बत्तीस, तो हमें मिल गया a minus बत्तीस और d मिल गया सात। हमें क्या निकालना था, a इकतीस, जिसको हम लिख सकते हैं a plus तीस डी।
ए हमारे पास है माइनस बत्तीस और डी हमने निकाला सात, तो माइनस बत्तीस प्लस दो सौ दस, इसमें से हम दो सौ दस में से बत्तीस घटा देते हैं, एक सौ अठहत्तर। तो हमारे पास एक सौ अठहत्तर आ गई हमारी इकतीसवीं पद। ठीक है, एपी का इकतीसवां पद क्या आया हमारे पास? एक सौ अठहत्तर। समझ में आया बच्चों? ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। एक एपी में पचास पद हैं, जिसका तीसरा पद बारह है और अंतिम पद एक सौ छः है। इसका उनतीसवां पद ज्ञात कीजिए। यहाँ ए तीन बारह है और ए पचास एक सौ छः है, ज्ञात करना है ए उनतीस। अब ए तीन को हम क्या लिख सकते हैं? ए प्लस तीन माइनस एक गुना डी, जो बारह हमें दे रखा है। इसका मतलब ए प्लस दो डी बराबर होगा बारह के, या ए बराबर होगा बारह माइनस दो डी के। इसको हम समीकरण संख्या एक ले लेते हैं और ए पचास हमें एक सौ छः दे रखा है। देखिए पचास पद हैं और हमें ये दे रखा है अंतिम पद, तो हमें यहाँ पे इसको देखना है कि पचास पद हैं, इसका मतलब ए पचास हमें एक सौ छः लगाना है और ए पचास है एक सौ छः, इसका मतलब पचास माइनस एक फॉर्मूले में लगाएंगे, ए प्लस उनचास डी बराबर हो जाएगा एक सौ छः। आगे हम करते हैं समीकरण एक से ए का मान रखने पर हमें प्राप्त होगा बारह माइनस दो डी प्लस उनचास डी बराबर होगा एक सौ छः या सैंतालीस डी बराबर होगा चौरानवे। यहाँ डी हम निकालेंगे चौरानवे बटा सैंतालीस, ये हो जाएगा डी की, डी का मान आ गया दो। समीकरण एक में डी का मान रखने पर ए का मान हमें प्राप्त होगा बारह माइनस दो गुना दो, जो है आठ के बराबर। तो ए उनतीस हमें मिलेगा ए प्लस अट्ठाईस डी रखने के बाद, जिसको हमने यहाँ पे ए का मान आठ रखा और डी का मान दो रख करके प्राप्त किया, तो ए प्लस अट्ठाईस गुना दो जो बराबर होगा चौंसठ के बराबर। अतः एपी का उनतीसवां पद चौंसठ है। समझ में आया बच्चों? चलिए अगला प्रश्न करते हैं।
किसी एपी का सत्रहवां पद उसके दसवें पद से सात अधिक है, इसका सार्व अंतर ज्ञात कीजिए। बहुत ही प्यारा प्रश्न है। सत्रहवां पद, इसका मतलब ए सत्रह उसके दसवें पद से सात अधिक है। ठीक है, ए सत्रह माइनस ए दस बराबर होगा सात के। इसको हम कैसे लिख पाएंगे? आप सूत्र के द्वारा ए प्लस सत्रह माइनस एक हो गया सोलह डी माइनस ए दस को कैसे लिख पाएंगे? इसी प्रकार ए प्लस दस माइनस एक हो गया ए प्लस नौ डी बराबर है सात। अब कोष्टक खोलेंगे, माइनस ए माइनस नौ डी बराबर सात। देखिए ए और माइनस ए कैंसिल हो गया और सोलह में से नौ निकालेंगे, क्या मिलेगा? सात डी बराबर सात। इसका मतलब यहाँ पर सात बटा सात सार्वंतर हमें मिल जाएगा एक। ठीक है, हमें सार्वंतर निकालना था, वो आ गया एक के बराबर। समझ में आया बच्चों? चलिए अगला प्रश्न करते हैं। तीन अंकों वाली कितनी संख्या सात से विभाज्य है? बहुत ही प्यारा प्रश्न है। तीन अंकों वाली सात से विभाज्य संख्याएं, देखिए 105 हमने कैसे निकाली? हमें पता है सबसे छोटी संख्या तीन अंकों वाली क्या है? 100। ठीक है, और हमें सात से भाग करके देखना है। देखिए अब कैसे हमें 105 मिला, ये हमें चेक करना है। सात चौक अट्ठाईस, यहाँ दो शेषफल आया। हमें शेषफल दो नहीं चाहिए, पूरी संख्या चाहिए जो विभाजित हो जाए। तो हम इसमें क्या जोड़ देंगे? पाँच जोड़ देंगे। ठीक है, तो हमें मिलेगी 105। अब आप सात से भाग करके देखिए, सात पंचे पैंतीस। ठीक है, तो हमारे पास सबसे छोटी तीन अंकों वाली संख्या 105 हो गई। इसी प्रकार अगली होगी सात जोड़ने के बाद 112, उसके बाद फिर सात जोड़ा 119। इसी प्रकार हमने यहाँ पर सबसे बड़ी संख्या है नौ सौ निन्यानवे, तीन अंकों वाली। अब हम इसमें से हमने कैसे पता लगाया कि ये नौ सौ चौरानवे है? हम इसको सात से भाग करेंगे, सात चौक अट्ठाईस, सात दूनी चौदह, पाँच, पाँच शेषफल बचा। अगर हम इसमें और जोड़ेंगे तो वो चार अंकों वाली संख्या हो जाएगी, तो हमें पाँच इसमें से घटाना है। तो नौ सौ निन्यानवे में से पाँच घटा के हमने आखिरी तीन अंकों वाली संख्या प्राप्त की नौ सौ चौरानवे। तो समझ में आया बच्चों, हमने ए और ए एन कैसे प्राप्त किया? अब आप देखिए, माना तीन अंकों वाली सात से विभाज्य कुल संख्याएँ n हैं। यहाँ a बराबर है 105 और d बराबर है 112 माइनस एक जो है सात के बराबर और ए एन बराबर नौ सौ चौरानवे है। ज्ञात करना है n। तो ए एन बराबर a plus N minus एक गुना डी जो है नौ सौ चौरानवे के बराबर। 105 प्लस एन माइनस एक गुना सात बराबर होगा नौ सौ चौरानवे के। इसको हम हल कर पाएंगे सात गुना एन माइनस एक बराबर है आठ सौ नवासी। एन माइनस एक बराबर है आठ सौ नवासी बटा सात, जिसको हम हल करके प्राप्त करते हैं एक सौ सत्ताईस। तो n बराबर होगा एक सौ सत्ताईस प्लस एक, जो होगा एक सौ अट्ठाईस के बराबर। अतः तीन अंकों वाली 128 संख्याएं सात से विभाज्य हैं। है ना प्यारा प्रश्न? चलिए अगला करते हैं। 10 और 250 के बीच में चार के कितने गुणज हैं? चार का गुणज हमें चाहिए और 10 से बड़ा होना चाहिए, 10 और 250 के बीच में। इसका मतलब ए हो जाएगा 12, है ना हमारी, और डी बराबर होगा चार। इसी प्रकार हम 250 को चार से भाग करके देखते हैं, चार दूनी आठ और दो शेषफल है, इसका मतलब हमें दो घटाना पड़ेगा और हमारे पास ए एन आ जाएगा दो सौ अड़तालीस। हमें निकालने हैं कितने, मतलब एन निकालना है, ठीक है। तो हमारे पास सूत्र है ए एन बराबर ए प्लस एन माइनस एक गुना डी। तो दो सौ अड़तालीस बराबर है बारह प्लस एन माइनस एक गुना चार। दो सौ अड़तालीस में से हम बारह को घटा देंगे और हमारे पास आएगा एन माइनस एक गुना चार। ये हो गया चार में से दो घटाया छः, ये दो सौ छत्तीस। एन माइनस एक और इसको हम यहाँ चार से गुना है तो चार से हम भाग कर देंगे तो हमें मिलेगा चार पंजे बीस और नौ चौक छत्तीस। इस प्रकार हमारे पास n माइनस एक बराबर हुआ, यहाँ n बराबर हुआ साठ। इसका मतलब हमारे पास कितनी संख्याएँ हैं, कितने गुणज हैं? साठ गुणज हैं। समझ में आया बच्चों? इस प्रकार हल करेंगे। अगला प्रश्न देखते हैं। किसी एपी के चौथे और आठवें पदों का योग चौबीस है और छठे और दसवें पदों का योग चवालीस है। इस एपी के प्रथम तीन पद ज्ञात कीजिए। है ना प्यारा प्रश्न? देखते हैं, कुछ नयापन है इसमें। हमारे पास ए चार और ए आठ हमें दिया हुआ है चौबीस, ठीक। और छठा और दसवें पदों का योग, इसका मतलब ए छः और ए दस बराबर है चवालीस, ठीक है। हमारे पास दो समीकरण प्राप्त हुई हैं, ये पहली और ये है दूसरी। इनको हम सरल कर लेते हैं। ए चार को हम क्या लिख पाएंगे? ए प्लस तीन डी, ठीक है। तो ए प्लस तीन डी प्लस इसी प्रकार ए प्लस सात डी बराबर होगा चौबीस। ए और ए को जोड़ें तो दो ए हो गया, तीन डी और सात डी कितना हो गया? दस डी, जो बराबर है चौबीस के। इसमें हम दो कॉमन ले लेते हैं, तो ए प्लस पाँच डी बराबर होगा चौबीस के, जिसको हम कॉमन कैंसिल करके ए प्लस पाँच डी बराबर है बारह के। इसको समीकरण संख्या तीन ले लेते हैं। इसी प्रकार इसको हल करते हैं। ए प्लस पाँच डी प्लस ए प्लस नौ डी बराबर है चवालीस। ये हो गया दो ए प्लस नौ और पाँच चौदह डी बराबर हो गया चवालीस के। इसमें दो कॉमन लिया, ए प्लस सात डी बराबर हो गया चवालीस के, जिसको हमने दो से काट के बाईस प्राप्त किया। तो इसको समीकरण को हम चार ले लेते हैं। ए प्लस सात डी बराबर है बाईस। अब इन दो समीकरण को हल कर लेते हैं और ए और डी का मान हमें प्राप्त हो जाएगा, उससे हम ए पी निकाल लेंगे। तो विलोपन विधि यूज़ करते हैं। ए प्लस सात डी बराबर है बाईस के, ठीक है। ये हमारे पास समीकरण संख्या चार थी। अब ध्यान से देखिए, घटा देते हैं, सारे साइन बदल जाएंगे, ए से ए कैंसिल हो गया, पाँच डी माइनस सात डी हो जाएगा माइनस दो डी बराबर है माइनस दस के, जिससे हमें डी का मान कितना आ गया बच्चों, पाँच, बिल्कुल ठीक। और अगर हम तीसरी समीकरण लें, ए प्लस पाँच डी बराबर बारह, डी का मान हमें पाँच आया, पाँच गुना पाँच कितना हो गया, पच्चीस, तो ए बराबर हो जाएगा बारह माइनस पच्चीस, ठीक है, तो ए का मान आ जाएगा माइनस तेरह। अब हमें ए का मान पता चल गया और हमें डी का मान भी पता चल गया। अब तो बहुत सरल है तीन पद निकालना, ठीक है, यहाँ लिख लेते हैं माइनस तेरह, उसमें पाँच जोड़ेंगे तो माइनस आठ, फिर पाँच जोड़ेंगे तो माइनस तीन, ये हमारे तीन पद प्राप्त हो जाएंगे एपी के। ठीक है बच्चों, समझ में आ गया। चलिए अगला प्रश्न करते हैं। सुब्बा राव ने उन्नीस सौ पचानवे में पाँच हज़ार रुपये के मासिक वेतन पर कार्य आरंभ किया और प्रत्येक वर्ष दो सौ रुपये की वेतन वृद्धि प्राप्त की। किस वर्ष में उसका वेतन सात हज़ार रुपये हो गया, ये हमें पता लगाना है। आरंभिक मासिक वेतन, इसको हम ए ले लेते हैं, पाँच हज़ार रुपये पहला पद, तथा प्रत्येक वर्ष वेतन वृद्धि, इसको हम सार्वंतर मान लेते हैं, कितना, दो सौ रुपया, जो डी के बराबर है। माना एन वर्ष में उनका वेतन सात हज़ार रुपये हो गया, ठीक है, तो ए एन को हमने सात हज़ार ले लिया, तो ए प्लस एन माइनस एक गुना डी बराबर होगा सात हज़ार। ए का मान रखा हमने पाँच हज़ार प्लस एन माइनस एक गुना दो सौ बराबर होगा सात हज़ार, एन माइनस एक गुना दो सौ बराबर होगा सात हज़ार माइनस पाँच हज़ार, जो आ गया दो हज़ार के बराबर। अब आगे देखते हैं, एन माइनस एक बराबर है दस, तो एन बराबर होगा दस प्लस एक जो ग्यारह हो गया। इसका मतलब ग्यारहवें वर्ष में उनका वेतन सात हज़ार रुपये हो जाएगा। ठीक है बच्चों, अब आपके लिए गृह कार्य, दिए हुए चार विकल्पों में से सही उत्तर चुनिए। पहला प्रश्न, यदि किसी एपी का दूसरा पद तेरह और पांचवा पद पच्चीस है तो उसका सातवां पद क्या है? ए ऑप्शन तीस, बी ऑप्शन तैंतीस, सी ऑप्शन सैंतीस और डी ऑप्शन अड़तीस। दूसरा प्रश्न है, एपी इक्कीस, बयालीस, तिरसठ, चौरासी का कौन सा पद दो सौ दस है? पहला ऑप्शन है नौवां, बी ऑप्शन है दसवां, सी ऑप्शन है ग्यारहवां और डी ऑप्शन है बारहवां।
अगला प्रश्न, यदि किसी एपी का सार्व अंतर पाँच है तो ए अठारह माइनस ए तेरह क्या है? पहला ऑप्शन है पाँच, दूसरा ऑप्शन है बीस, तीसरा ऑप्शन है पच्चीस और चौथा ऑप्शन है तीस। प्रश्न चार, वह एपी निर्धारित कीजिए जिसका तीसरा पद पाँच और सातवां पद नौ है। प्रश्न पाँच, क्या संख्याओं की सूची पाँच, ग्यारह, सत्रह, तेईस का कोई पद तीन सौ एक है? क्यों? अगला प्रश्न, दो अंकों वाली कितनी संख्याएं तीन से विभाज्य हैं? ठीक है बच्चों, आइए अब सारांश देख लेते हैं। हमने आज सीखा प्रथम पद ए और सार्व अंतर डी वाली एपी का एनवा पद या व्यापक पद ए एन निम्नलिखित सूत्र द्वारा प्राप्त होता है, जो है ए एन बराबर ए प्लस एन माइनस एक गुना डी। ठीक है बच्चों, आशा करती हूँ आपको आज का पाठ समझ में आया होगा। खूब अभ्यास कीजिएगा। धन्यवाद।